Hello friends, welcome to our channel. तो फाइनली फ्रेंड्स, आपके रिक्वेस्ट पर आपके लिए वीडियो प्रोवाइड कर दी गई है सेपरेट, और ये वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है। आप इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। जैसे कि फ्रेंड्स, आपके बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे कि आप जो physical प्रोसेस है, अगर आपने भी यूपी जेल वार्डर या फिर फायरमैन या फिर घुड़सवार का एग्जाम दिया है और आपको भी लगता है कि आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होने वाला है, आप भी कटअप में आएंगे, आपका सिलेक्शन भी हंड्रेड परसेंट होगा, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ ताकि आपको स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक कहीं भी आपको थोड़ी सी भी दिक्कत ना हो। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जो कि एग्जाम पास तो कर लेते हैं लेकिन थोड़ी सी गलती की वजह से बाहर हो जाते हैं। तो आप वो गलती ना करो, इसीलिए हम ये वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको भी पता होना चाहिए, यूपी जेल वार्डर जो फायरमैन या फिर आप कह सकते हैं घुड़सवार, उसमें चार Stage होता है। चार Stage क्या, अगर हम जॉब प्रोफाइल की बात करें तो बहुत ही अच्छी जॉब है और बहुत सारे कैंडिडेट के ये डाउट्स आते रहते हैं कि क्या कांस्टेबल और जेल वार्डर फायरमैन का जो प्रोसेस है वो अलग-अलग होता है क्या? तो बिल्कुल नहीं, ये सारी एक वैकेंसी है, ओनली जॉब प्रोफाइल जो है इसके अलग-अलग होते हैं। ठीक है, तो चलिए हम मेन मुद्दे पर बात करते हैं और इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा ताकि हम मोटिवेट हो सके और आपके लिए ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड करते रहें ताकि आपको आगे चल के कोई भी दिक्कत ना हो। तो हमने आपको पहले ही बताया फ्रेंड्स, फोर Stage, अ, Stage होते हैं। There are four stage in the selection process, namely written test, physically efficiency test, physical measurement test and document verification, step by step. ठीक है, तो फर्स्ट आ जाता है आपका Written Test. आपने Written Test पास कर लिया है तभी आपने ये वीडियो ओपन किया होगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपके एक सौ पचास क्वेश्चन होते हैं तीन सौ नंबर के, जिसमें आपको, अ, कम से कम, अ, जो भी क्वेश्चन आते हैं उसे अटेम्प्ट करने होते हैं, प्लस उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, इसलिए तो आई होप आई विश कि आप क्लियर कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद से आपका होता है Document Verification. अब देखिए, जिन भी कैंडिडेट ने, अ, एग्जाम पास कर लिया है तो उनको बुलाया जाएगा डीबी एंड पीएचडी के लिए। ये जो आपका डीबी एंड पीएचडी होता है वो एक दिन ही होता है और एक साथ ही होता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। डीबी यानी कि Document Verification, पीएचडी यानी कि physical, अ, जो स्टैंडर्ड टेस्ट होता है आपका, वो समझ रहे हैं ना आप। तो देखिए फ्रेंड्स, जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और physical measurement test आपका एक दिन ही होता है। अब देखिए डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आपके जितने भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, वो चाहे आपके कास्ट सर्टिफिकेट हो गए, ठीक है, मूल निवास प्रमाण पत्र और आपके जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स है वो। और मेन हम यहाँ सेपरेटली आपको बता देना चाहते हैं जो आपका डॉक्यूमेंट्स है वो न्यू होना चाहिए। अगर आपने फॉर्म फिलअप करते टाइम पुराना डॉक्यूमेंट्स लगा दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, और आपको अभी नया डॉक्यूमेंट्स बनवा लेना है, यानी कि तीन साल के अंदर का होना चाहिए। अगर उससे भी एक दिन भी ज़्यादा होता है तो आपको जनरल कैटेगरी में कर दिया जाएगा। और अगर आप और वो बोला जाएगा कि आप जनरल कैटेगरी में मतलब आपको ले लिया तो जाएगा, लेकिन आपको रनिंग के लिए नहीं बुलाया जाएगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए जिन भी कैटेगरी जैसे O B C, S C and S T, आप सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स अभी अच्छे से तैयार कर लीजिए। उसके बाद से आपका आता है physical measurement, जो आपका मेजरमेंट टेस्ट होता है, यानी कि फिजिकल जो आपका नाप तौल होता है, इससे रिलेटेड। तो चलिए हम इसके बारे में थोड़ा जानकारी ले लेते हैं। देखिए अभी आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। और अब हम इसे सिंपली जानेंगे मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स आप दोनों के लिए, ऑल कैटेगरीज। टेस्ट पहले अगर हम जनरल की बात करें तो देखिए हाइट, बॉयज़ की हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और चेस्ट की बात करें तो बिना फुलाए उन्यासी प्लस, ठीक है, यानी कि उन्यासी और चेस्ट फुलाने के बाद जो है आपका चौरासी होना चाहिए। ये मैनेज हो जाता है, इसको लेकर आप परेशान मत होइएगा, ठीक है। वहीं अगर जो ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए भी जनरल का सेम लगता है, ठीक है। वहीं बात करें एससी का, तो एससी का भी जो है सेम ही रहता है, इन तीनों कैटेगरीज का सेम रहता है। लेकिन वहीं एसटी की बात करें तो इनका हाइट जो लगेगा, जो बॉयज़ हैं, जो लड़के हैं, उनका 160 सेंटीमीटर और चेस्ट जो है 77 सेंटीमीटर और फुलाने पर बयासी सेंटीमीटर लगेगा, ठीक है। तो ये आपका physical measurement हो गया। वहीं अगर हम फीमेल की बात करें तो देखिए फीमेल में जो हाइट होनी चाहिए जनरल या फिर ओबीसी या फिर एससी, इन तीनों कैटेगरी से रिलेटेड अगर हम बात करें तो आपकी हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। इसमें चेस्ट का कोई प्रावधान नहीं है, ओनली वेट आपका 40 केजी होनी चाहिए, ठीक है। मिनिमम एज आपकी 40 केजी होनी चाहिए, वो चाहे आप किसी भी कैटेगरी से आती हो, यहाँ मैक्सिमम की बात नहीं बोला गया है, तो इसको लेकर आप परेशान मत होइएगा। कम से कम आपकी जो आ, ए, आ, मतलब वज़न होना चाहिए वो 40 किलो होना चाहिए। वहीं अगर हम S C sorry S T category, ठीक है, अगर आप अनुसूचित जनजाति से आती हैं तो आपकी जो हाइट है वो होनी चाहिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। तो ये था आपका पूरा physical measurement, ठीक है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप पूछ सकते हैं।
तो अगर आपने ये कंप्लीट कर लिया ना, अगर आप पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, उसके बाद से ये पूरा आपका प्रोसेस होता है उसी दिन उसी टाइम। उसके बाद से आपका जो चौथा Stage आता है वो आता है रनिंग का, पीईटी का, ठीक है। तो जब रनिंग का आपका आता है तो अगर आप इसमें क्वालिफाई करेंगे तो आपको एक लिस्ट दी जाएगी, यानी कि ऑफिशियल एक लिस्ट जारी की जाती है और आपका उसमें नेम दिया रहता है, ठीक है। तो आपको रनिंग के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप रनिंग के लिए अगर आप जाते हो तो आपको कितनी दौड़ लगानी होगी, आपको ये भी जानना चाहिए। अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब देखिए स्क्रीन पर कैंडिडेट्स, रेस और टाइम, कैटेगरी वाइज अगर आप देखें तो बॉयज़ और गर्ल्स इसमें बस है, ठीक है, इसमें कोई भी छूट टूट नहीं है। तो मेल कैंडिडेट यानी लड़कों की दौड़ आपको 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर आपको दौड़ लगानी है, जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल में होता है। हमने आप, आपको स्टार्टिंग में ही बोला सब कुछ सेम होता है, बस जो प्रोफाइल है वो अलग-अलग है ना, प्रोफाइल अलग-अलग होता है, बाकी सबका जो स्टेटस है वो सेम ही है। आप समझ रहे हो ना, सैलरी भी सेम ही है, इसको लेकर आप परेशान मत होइएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अभी मेल कैंडिडेट्स 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में आपको लगाने, यानी कि आपको 5 किलोमीटर की दौड़ की जो है आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। आप सिंपली रनिंग कर सकते हैं, ये भी नहीं है कि आप बहुत तेज़ दौड़ेंगे तभी कंप्लीट हो जाएगा। अगर कैंडिडेट्स डेली जो है एक महीने भी प्रैक्टिस कर लेते हैं वो भी आराम से, तो सिंपली वो पार कर देंगे टाइम रहते हुए ही, ठीक है। तो आप सभी को परेशान नहीं होना है, खासकर गर्ल्स के लिए इम्पोर्टेंट है आप सभी, क्योंकि लड़कियां रनिंग में बाहर हो जाती हैं। आपने देखा होगा इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में या फिर उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती में। तो इस बात का जो है आपको ख्याल रखना है, खासकर आपको 14 मिनट में जो है 2.4 किलोमीटर यानी कि 3 किलोमीटर अगर आप दौड़ने का प्रैक्टिस करती हैं, ज़्यादा नहीं एक महीने से ही अभी आपके पास टाइम है, आप कर सकती हैं, तो आप सिंपली रनिंग निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। और उसके बाद से जो है आपका मेडिकल प्रोसेस स्टार्ट होगा, ठीक है। ये सारा सब कुछ आप कंप्लीट कर लेते हैं, then medical process plus training. तो मेडिकल कैसे होता है आपको वीडियो प्रोवाइड कर दी जाएगी अगर आप चाहेंगे तो। बाकी अभी ये 4 Stage अगर आप कंप्लीट करते हैं तो फ्रेंड्स 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आप सभी को परेशान नहीं होना है, क्योंकि मेडिकल में इतना कैंडिडेट बाहर नहीं होते हैं, तो उसको लेकर आप सभी को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। और ये आपका physical measurement और ये आपका रनिंग पीटी, ठीक है, तो यही सारी जो है आपको कंप्लीट होनी हो, मतलब करनी पड़ती है। वहीं अगर हम सैलरी की बात करें, आप सभी के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो देखिए सैलरी जो आपकी होनी च-, अ, जो आपकी सैलरी होती है, जो यूपी पुलिस कांस्टेबल की सैलरी होती है, सेम आपको वही सैलरी प्रोवाइड की जाती है, सेम, ठीक है।
यानी कि स्टार्टिंग में तीस हज़ार प्लस आपको सैलरी मिलता है। आप सभी को परेशान नहीं होना है और जो भी एक्स्ट्रा है सब कुछ इसमें ऐड करके, ठीक है, आपको दिया जाता है। तो यही आपकी सैलरी होनी चाहिए और मतलब होगी। और अगर आप चाहेंगे तो हम अलग अलग जो भी है सैलरी से रिलेटेड आपको वीडियो प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन अभी आप मान के चलो इतना आपको सैलरी मिलेगा। और तीनों में जो सबसे बेस्ट, देखिए ये भी कमेंट्स आ रहा था कि jail Warder Fireman या फिर, और आपको भी पता है लड़कियों का जो सीट है वो ओनली जेल वार्डर में ही है, ठीक है, क्योंकि उन्हें फायरमैन में या फिर घुड़सवार में एक भी सीट नहीं दिया जाएगा, ओनली जेल वार्डर। और इसमें से अगर माने तो अपनी अपनी जगह सब जो भी इसमें जॉब है तीनों में से सब अच्छी है, लेकिन फर्स्ट प्रेफरेंस अगर किसी का होता है तो वो होता है फायरमैन का, क्योंकि बहुत ही आराम की नौकरी होती है और छः से आठ घंटे इसमें आपको जॉब करना पड़ता है, ठीक है। बाकी अगर आपको घोड़ों से प्यार होगा तो आपके लिए जो घुड़सवार है वो भी सबसे बेस्ट जॉब है, ठीक है। आपको इतना सारा मेहनत नहीं करना पड़ता है, कभी कभी परेड होता है उसमें आपको बुलाया जाता है, कभी कभी मतलब आपने देखा होगा टीवी में, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं। बाकी आई होप कि अब आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। हमने आपको ये भी बता दिया कि डॉक्यूमेंट से रिलेटेड डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपको अलग से एक वीडियो प्रोवाइड कर दी जाएगी कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, हमने आपको सेपरेटली बता दिया, physical measurement भी बता दिया और आपकी पीईटी से रिलेटेड भी आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है। बाकी फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको भी ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, take care.